फिर आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा airforce के एक्स एंड वाई ग्रुप के लिए जो फिजिक्स जो आती है उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये मेरा पहला वीडियो है फिजिक्स का, जिसमें मैं कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड और चार्जेस के ऊपर आए हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करूंगा और इसी के साथ कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आगे आ सकते हैं उनके बारे में डिस्कस करूंगा। ये मेरा फर्स्ट पार्ट है। कंसिक्वेंटली मैं और भी पार्ट्स कंप्लीट फिजिक्स के लेके आऊँगा, तो जो भी भाई airforce की तैयारी करें उनके साथ शेयर जरूर करें और जैसा भी आपको फीडबैक लगे आप ज़रूर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि मैं इसको और इम्प्रूव कर सकूं, या और किसी को कोई और भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, when a glass rod rubbed with wool और silk cloth then which charge does glass rod acquire. So basically इसमें क्या पूछा है कि अगर एक ग्लास रोड को हमने रब कर दिया किसके साथ, वुल और सिल्क के साथ, जो सिल्क वाला जो कपड़ा होता है उसके साथ, तो जो ग्लास रोड है उसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा। तो बेसिकली इसका आंसर क्या है, ग्लास रोड जो बेसिकली कौन सा चार्ज लेगी वो आएगी हमेशा पॉजिटिव चार्ज, और जो सिल्क और क्लॉथ है वुड वाला वुल वाला इस पर क्या आएगा हमेशा नेगेटिव चार्ज। ये याद रखना, ये पूछ सकते हैं आपसे डायरेक्ट, क्योंकि बेसिक है कि ग्लास रोड और वुल या सिल्क जो क्लॉथ है उसको अगर एक दूसरे रब करते हैं तो कौन सा जो उसमें चार्ज है, चार्ज ये जो एक्वायर होते हैं इनका क्या रीजन है वो अगले क्वेश्चन में देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि after rubbing two objects with each other one of them acquire positive charge, this positive charge on the object indicates. तो अब हमें बताओ अगर हमारे पास दो ऑब्जेक्ट, अगर इनको मैंने रगड़ा और एक पे आ गया पॉजिटिव चार्ज और एक पे आ गया नेगेटिव चार्ज, तो इसका मतलब क्या, पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसका मतलब क्या है, इसने अपने इलेक्ट्रॉन है, कुछ इलेक्ट्रॉन है वो इस दूसरे वाले ऑब्जेक्ट को ट्रांसफर कर दिए। इसने जो इलेक्ट्रॉन ले लिया इसकी वजह से इस पर नेगेटिव आ गया, और जितने इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। तो इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज क्या इंडिकेट कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज इंडिकेट कर रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है उसने क्या इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए। और अगर यही क्वेश्चन अगर नेगेटिव चार्ज के ऊपर आ जाता तो उसका आंसर क्या आ जाता, ये कि उसने इलेक्ट्रॉन गेन करे हैं। तो ये आप समझ के करना है सारे क्वेश्चन, काफ़ी ईजी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और ये क्वेश्चन तो airforce में पूछा हुआ है कि electricity can blank pass through conductors. अब हमें पता है कि कंडक्टर क्या होते हैं, कंडक्टर होते हैं जिनमें इलेक्ट्रिसिटी बहुत आसानी से पास हो जाती है। तो इसका मतलब क्या कि electricity can easily pass easily, तो इसका ऑप्शन क्या जाएगा बी। कंडक्टर की अगर बात करेंगे तो उसमें तो क्या जाएगा कि ईजिली पास हो जाती है, अगर सेम इंसुलेटर में आएगा तो क्या can not pass आ जाएगा, और सेमी कंडक्टर में आएगा तो क्या आएगा डिपेंड ऑन the object और जो मटेरियल टेम्परेचर वगैरह इन सब के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि process of sharing the charge with earth is called. तो अब हमने क्या पूछा कि वो प्रोसेस जिसमें कि अपन चार्ज जो है वो अर्थ मतलब अपनी ज़मीन में, जैसे कि घर में भी नहीं होता कुछ एक तार जो ग्राउंड करते हैं अर्थिंग करते हैं, वो जो भी चार्ज एक्स्ट्रा चार्ज होता है वो अर्थ में ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि अर्थ का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा जीरो होता है तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं होती कितना भी करंट इसमें आ जाए। तो अब इसमें देखिए इसका आंसर क्या आएगा कि ग्राउंडिंग और अर्थिंग ये दोनों ही इसके क्या है ऑप्शन है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा option D, both A and B. अगला क्वेश्चन, ये भी इसी के बेसिस पे है। Which sorry electric wiring in our house has how many types of wire. तो इलेक्ट्रिक वायरिंग जो अपने घर में होती है वो उनके तीन तरीके के वायर होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक लाइव वायर, एक न्यूट्रल और एक अर्थ वायर। तो जो लाइव और न्यूट्रल वाले बेसिकली करंट कैरिंग के लिए होते हैं, और ये जो होता है एक्स्ट्रा जो करंट होता है उसको ज़मीन में ट्रांसफर करने के लिए होता है। अगला क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट airforce में पूछा हुआ है, आपको याद होनी चाहिए वैल्यू ऑफ ई क्या होती है। वैल्यू ऑफ ई क्या है? ये इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज है, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज है। तो ये इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज होता है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। SI unit of charge, charge की एसआई यूनिट क्या होगी? कुलाम। और अगर हमें पूछ ले चार्ज क्या होता है, बेसिकली चार्ज अपॉन टाइम क्या होता है हमारा? इलेक्ट्रिक करंट होता है। इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन क्या होती है? इलेक्ट्रिक करंट होता है हमारे पास चार्ज अपॉन टाइम, और इसकी एसआई यूनिट क्या होती है? एम्पेयर। ये भी याद रखना, ये भी आपसे पूछ सकते हैं, ठीक। हाँ, अगला पढ़ते हैं कि एक माइक्रो कुलाम एंड एक मिली कुलाम चार्ज होता है उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। तो माइक्रो का मतलब क्या होता है हमें ये पता होना चाहिए, और मिली का मतलब क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए। माइक्रो का मतलब हो गया टेन की पावर माइनस सिक्स और इसका मिली का मतलब हो गया टेन की पावर माइनस थ्री। तो अब देख लो जिसमें ये ऑप्शन है टेन की माइनस थ्री, माइनस सिक्स और माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा इसका। ये नहीं आएगा क्योंकि इसमें पहले मिली का दिया फिर माइक्रो, तो ए ऑप्शन नहीं आएगा, इसका ऑप्शन आएगा डी। जो डी ऑप्शन इसको करेक्टली रिप्रेजेंट करता है कैसे? टेन की पावर माइनस सिक्स कुलाम और टेन की पावर माइनस थ्री कुलाम। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ लेते हैं। वैल्यू ऑफ के जो कांस्टेंट होता है फोर्स कुलाम्स लॉ में क्या एफ बराबर K Q one Q two upon R square होता है। इसमें जो के होता है इसकी वैल्यू क्या होती है? इसकी वैल्यू होती है nine into ten raise to power nine. ये याद रखना, ये न्यूमेरिकल वगैरह में भी यूज हो जाता है। अगला क्वेश्चन कुलाम्स लॉ के ऊपर ही है कि कुलाम्स लॉ जो हमें दिया होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. यहाँ पे जो एप्सिलॉन नोट है इसको क्या बोलते हैं? एप्सिलॉन नोट जो है बेसिकली इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं परमिटिविटी। और परमिटिविटी भी कौन सी? फ्री स्पेस की। तो इसका आंसर क्या आएगा कि एप्सिलॉन नोट क्या है? Permittivity of free space. Same ये जो परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस है इसकी वैल्यू क्या होती है? Eight point eight five four into ten raise to power minus twelve coulomb square newton minus metre inverse square. ये याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। अब ये वाला जो क्वेश्चन है थोड़ा ध्यान से देखना, ये काफ़ी सही क्वेश्चन है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है airforce में। क्या पूछा है? डायमेंशन फॉर्मूला पूछा है उस कुलाम्स जो फोर्स होती है उसमें जो के होता है उसका। तो अब हमें एक चीज़ बताना चाहिए, पहली चीज़ कुलाम्स जो फोर्स उसका फॉर्मूला क्या होता है कुलाम्स लॉ के द्वारा? Force equal to K into Q one Q two by R square. अब एक चीज़, फोर्स को हम न्यूटन सेकंड लॉ से क्या लिख सकते हैं? Mass into acceleration. अब इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो गया फोर्स का? M one L one T minus two. और अभी मैंने आपको बताया था करंट का फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बाई टी। क्यू का अगर अपन निकालेंगे, आई के लिए जो डायमेंशन फॉर्मूला होता है होता है ए, और टाइम के लिए टी, तो A one T one. Q क्या हो गया? A one T one. R क्या है? नॉर्मल लेंथ है, तो ये हो गया एल। ये सारी वैल्यू अपन इधर रख देंगे तो M one L one T minus two L square और ए स्क्वायर टी स्क्वायर, क्योंकि दो मल्टीप्लाई में है, ठीक। अब इनको अपन अगर सोल्व करेंगे तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी?
ये आ जाएगा के की value M one L three T minus four और ए की माइनस टू। ये तो किसका डायमेंशन फॉर्मूला, ये तो है कांस्टेंट का। और हमें पता है कि जो कांस्टेंट जो ये आ गया, अगर कांस्टेंट को अपन कैसे लिखते हैं, one upon four pi epsilon naught, तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या आएगा, इसका रेसिप्रोकल। तो यही मैंने अगले में यही किया हुआ है, देखो डायमेंशन फॉर्मूला जो एप्सिलॉन नोट का वो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो उसमें जो प्लस थे वो माइनस हो जाएंगे और माइनस थे वो प्लस हो जाएंगे। तो ये है डायमेंशन फॉर्मूला। और इसी तरीके से अपन बाकी के डायमेंशन फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं अगर अपने को डायमेंशन फॉर्मूला याद है। बाकी जल्दी मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला नॉर्मल क्वेश्चन क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है airforce में कि आपको तीन चार ऑप्शन दे देंगे और उनमें से आपको सही और गलत बताना होगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की कौन सी प्रॉपर्टी है और कौन सी नहीं है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के लिए मैं बेसिकली पहले आपको एक फिगर दिखा देता हूँ। ये फिगर है जैसे कि प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन plus charge से निकलती हैं और माइनस चार्ज पे ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है। कहाँ पे, प्लस चार्ज से निकलती है और माइनस चार्ज पे ख़त्म हो जाती हैं। एक पहली प्रॉपर्टी तो क्या हो गई कि ये प्लस चार्ज से निकलती है, माइनस चार्ज पे ख़त्म हो जाती है। दूसरी चीज़ कि ये क्लोज लूप नहीं बनाती। Close loop in the sense कि एक सर्कल या फिर एक इलिप्स या इस तरीके से कंप्लीट नहीं बनाती। क्यों? क्योंकि देखो ये यहाँ से शुरू हुई, यहाँ पे गई ख़त्म, यहाँ से शुरू यहाँ पे भी ख़त्म। ऐसे नहीं कि यहाँ से गई शुरू फिर चल के यहाँ पे ख़त्म, ऐसा नहीं होता। तो इसका मतलब ये कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाएंगी। दूसरी चीज़ ये स्टार्ट, स्टार्ट कहाँ से, पॉजिटिव चार्ज से होती है, ख़त्म कहाँ, नेगेटिव चार्ज पे। तो ये दो प्रॉपर्टी हो गई। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये कभी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे। ऐसा नहीं कि ये लाइन इधर जा रही है और ये लाइन भी इसको क्रॉस करके जा रही है, नहीं, ये कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे। इसके बाद जो लास्ट बचता है हमारे पास, इलेक्ट्रिक करंट और Electric Charge दोनों क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी क्या होती है, जिनकी सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होती है, मतलब सिर्फ वैल्यू होती है, इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। और अगली फोर्स और इलेक्ट्रिक फील्ड जो अपन ने बात करा है यहाँ पे, ये दोनों क्या है, वेक्टर क्वांटिटी। इनका यहाँ पे क्या क्या होता है, इनका मैग्नीट्यूड भी होता है और इनकी डायरेक्शन भी होती है, ठीक। I hope ये चीज़ आपको समझ आई होगी। और ये मेरी पहली वीडियो थी फिजिक्स के रिगार्डिंग airforce के लिए, और जल्द ही मैं और बाकी वीडियोस भी लेके आऊँ कंप्लीट फिजिक्स और ब्रीफ वे में, जैसे आज इसमें दस बारह क्वेश्चन करवाए, इसी तरीके से और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे बताऊंगा। और अगर किसी का कोई सजेशन हो, कोई सुझाव हो या कुछ भी एडवाइस हो तो आप मेरे को ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे किस तरीके से मैं और अच्छा कर सकता हूँ। इसके अलावा आप जो भी भाई airforce की तैयारी करें उनके साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि भाई अगर वीडियोस देखी जाएंगी अच्छे ढंग से तभी मेरे को भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और वीडियोस बनाने का, अदरवाइज मैं क्यों ही बनाऊंगा वीडियो, समझ रहे हो आप लोग। तो चलिए शुरू, आज पहली वीडियो ये थी, इसके साथ मैंने शुरू किया है। कोई नहीं, जय हिंद जय भारत, बने रहिए मेरे साथ चैनल पे अच्छी वीडियोज़ के लिए।